प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 Hindi की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग 2 के काव्यखंड के अध्याय 6 में वर्णित साहित्यकार कवि रघुवीर सहाय द्वारा रचित रचना, जिसका शीर्षक है वसंत आया, पढ़ने जा रहे हैं। वीडियो भाग 1 में हमने साहित्यकार कवि रघुवीर सहाय का व्यक्तित्व व्यक्तित्व कृतित्व के बारे में अध्ययन किया है। तो आइए आज अध्ययन करते हैं कवि रघुवीर सहाय द्वारा रचित रचना, जिसका शीर्षक है वसंत आया। वसंत आया कविता कहती है कि आज मनुष्य का प्रकृति से रिश्ता टूट गया है। वसंत ऋतु का आना अब अनुभव करने की बजाय कैलेंडर से ही जाना जाता है। ऋतुओं में परिवर्तन पहले की तरह ही स्वभावतः घटित होते रहते हैं। पत्ते झड़ते हैं, कोपलें फूटती है, हवा बहती है, ढाक के जंगल दहकते हैं, कोमल भ्रमर अपनी मस्ती में झूमती है, कोयल कूकती है, पर हमारी निगाह उन पर नहीं जाती और हम इन सबसे निरपेक्ष बने रहते हैं। वास्तव में कवि ने आज के मनुष्य की आधुनिक जीवन शैली पर इस कविता के माध्यम से करारा व्यंग्य किया है। इस कविता की भाषा में जीवन की विडंबना छिपी हुई है। प्रकृति से अंतरंगता को व्यक्त करने के लिए कवि ने देशज तद्भव शब्दों और क्रियाओं का भरपूर प्रयोग किया है। अशोक, मदन महीना, पंचमी, नंदन वन जैसे परंपरा में रचे बसे जीवन अनुभव के शब्दों की भाषा ने इस कविता को आधुनिकता के सामने एक चुनौती की तरह खड़ा कर दिया है। कविता में बिंबों और प्रतीकों का भी बहुत सुंदर प्रयोग हुआ है। तो आइए सबसे पहले हम इस कविता का वाचन करते हैं। वसंत आया शीर्षक से ये कविता है, इसका वाचन करते हैं। जैसे बहन दा कहती है, जैसे बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़िया कूकी। चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले ऊंचे तरुवर से गिरे बड़े बड़े पियराए पत्ते। कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई, फिरकी सी आई, चली गई। ऐसे फुटपाथ पर चलते चलते कल मैंने जाना कि वसंत आया और यह कैलेंडर से मालूम था। अमुक दिन अमुक वार मदन महीने की होवेगी पंचमी। दफ्तर में छुट्टी थी, यह था प्रमाण। और कविताएं पढ़ते रहने से यह पता था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल, आम बोर आवेंगे, रंग रस गंध से लदे फदे दूर के विदेश के वे नंदनवन होवेंगे यशस्वी। मधुमस्त पिक भौर आदि अपना अपना कृतित्व अभ्यास करके दिखावेंगे।
यही नहीं जाना था कि आज के नगण्य दिन जानूंगा, जैसे मैंने जाना कि वसंत आया। आइए इन पंक्तियों का संदर्भ और प्रसंग मालूम करते हैं। इन पंक्तियों का संदर्भ इस प्रकार से है, जैसे बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़िया कू की चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले ऊंचे तरुवर से गिरे बड़े बड़े पियराए पत्ते। इन पंक्तियों का संदर्भ इस प्रकार से है। प्रस्तुत पंक्तियां कवि रघुवीर सहाय द्वारा रचित कविता वसंत आया से ली गई है। यह कविता हमारी पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित की गई है। इन पंक्तियों का प्रसंग इस प्रकार से है। वसंत ऋतु आने पर कोयल कूकने लगती है। कोयल अपनी मधुर मधुर स्वर में, मधुर मधुर ध्वनि में कूकती है। पतझड़ के कारण पीले और सूखे पत्ते पेड़ों से झड़ने लगते हैं। पतझड़ के वजह से पेड़ों से पीले हुए पत्ते टूटकर नीचे गिरने लगते हैं। कवि ने वसंत के आगमन पर होने वाले इन्हीं वर्णनों का इस कविता में वर्णन किया है। आइए अब हम इन पंक्तियों की व्याख्या देखते हैं। जैसे बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़ कोई चिड़िया कुकी चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले ऊंचे तरुवर से गिरे बड़े बड़े पियराए पत्ते। आइए सबसे पहले इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्द जान लेते हैं। कुऊकी, कुऊकी से आशय है कूकने लगी, अपने मधुर स्वर में गाने लगी। कोयल का कुहुकना, कोयल का मधुर स्वर में गाना, कुऊकी। पियराए पत्ते, पियराए पत्ते से आशय है पतझड़ के कारण पीले पड़े हुए पत्ते, जो पतझड़ के कारण पीले पड़ करके पेड़ों से टूट जाते हैं, पियराए पत्ते। जैसे बहन दा कहती है, कवि कहते हैं कि जिस प्रकार बहन अपने बड़े भाई को दा कह करके बड़े प्रेम से, बड़े स्नेह के साथ, बड़े आत्मीयता के साथ, बड़े अनुराग भरे भाव के साथ में दादा कहती है, दा कहती है, इसी प्रकार से ऐसे ही किसी बंगले में किसी तरु, किसी तरु से आशय है किसी वृक्ष पर यानी अशोक के पेड़ पर कोई चिड़िया कूकी, कोई चिड़िया, कोई चिड़िया से आशय है संभवतया कोयल, कोयल कुहुकी, कोयल ने अपनी मधुर तान सुनाई। जिस प्रकार से बहन अपनी मीठी तान सुनाती है और वह कहती है दादा, उस प्रकार से आत्मीय भाव से जब बहन अपने भाई को पुकारती है दादा, उसी प्रकार से कवि कहते हैं कि किसी बंगले के किसी वृक्ष पर, संभवतया अशोक के वृक्ष पर कोई चिड़िया, संभवतया कोयल कूकने लगी, अपनी मधुर स्वर के अंदर गाने लगी। चलती सड़क के किनारे, और कवि कहते हैं कि सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पांव तले।
ऊंचे तरुवर से गिरे, तरुवर का आशय भी है वृक्ष, ऊंचे वृक्ष से, ऊंचे पेड़ से नीचे गिरे हुए बड़े बड़े पियराए पत्ते, जो पतझड़ के कारण पीले पड़ गए पत्ते, उनको जैसे ही कवि के पांवों तले दबाया गया, कवि के पांवों तले ये पियराए पत्ते, पीले हुए पत्ते जैसे ही पांवों के तले आए, ऐसे जहां पर लाल बजरी थी उन लाल बजरी पर पड़े हुए पीले पत्तों पर जैसे ही कवि ने अपना पैर रखा तो उसका जो चुरमुराहट का स्वर निकला, कवि कहता है कि इस प्रकार उन्हें लगता है कि अब बसंत का महीना आ रहा है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहता है कि जैसे मेरी बहन मधुर स्वर में मुझे दा यानी दादा कहकर बुलाती है, दादा भाई कहकर बुलाती है, ठीक इसी प्रकार किसी बंगले के अशोक वृक्ष पर कोई चिड़िया, संभवतः कोयल, मधुर स्वर में कूकने लगी। जैसे बहन बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़िया कूकी। यही नहीं, सड़क किनारे बने लाल बजरी के रास्ते पर वृक्षों के पीले सूखे पत्ते पतझड़ के कारण झड़कर नीचे गिरे हुए थे, जो मेरे पैरों तले कुचले जाकर, कवि के पैरों तले ये जो ऊपर से गिरे हुए पीले रंग के पत्ते थे, ये कुचले जाकर चरमराने से लगे थे। सूखे पत्तों की यह आवाज जैसे ऐसा घोषित कर रही थी मानो वसंत आ गया है। सूखे पत्तों की यह आवाज जैसे यह घोषित कर रही थी कि वसंत आ गया है, वसंत का मौसम आ गया है। जैसे ही पतझड़ में पत्ते पीले पड़ते हैं, कोयल कूकने लगती है, तो इस प्रकार का आभास होता है कि वसंत का महीना आ गया है। कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई, फिरकी सी आई चली गई, ऐसे फुटपाथ पर चलते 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 कल मैंने जाना कि वसंत आया। इन पंक्तियों का, इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्दों को देख लेते हैं। नहाई हो, नहाई हो से आशय है स्नान किया हो, स्नान करके आई हो। फिरकी, फिरकी, फिरकी से आशय है फिरकी, फिरकी सी, एक खिलौना होता है चक्रीदार, घूमता है, गोल गोल घूमने वाला चक्कर, चक्रीदार खिलौना, फिरकी, फिरकी सी आई। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि कोई छह बजे सुबह, प्रातःकाल का जो समय होता है, लगभग छह बजे का समय, जैसे गर्म पानी से नहाई हो, ऐसे लगा जैसे मानो सुबह सुबह गर्म पानी से नहा करके आई हो, यानी वातावरण में कुछ गर्माहट आनी शुरू हो गई है। यहाँ पर कवि ने सुबह का मानवीकरण किया है। सुबह को जिस जिस प्रकार कोई मानव, कोई व्यक्ति स्नान करके आता है, उसी प्रकार सुबह को भी स्नान करके आता हुआ बताया गया है। इस प्रकार सुबह में हमें मानवीकरण अलंकार दिखाई पड़ता है। मानवीकरण अलंकार का सौंदर्य इसमें दिखाई पड़ रहा है। जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई, और जैसे शब्द से इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार का सौंदर्य भी निहित है। खिली हुई हवा आई, हवा में भी मानवीकरण अलंकार हमें दिखाई पड़ रहा है। साथ ही फिरकी सी आई, फिरकी की तरह आई, इसमें आई चली गई, ऐसे फुटपाथ पर चलते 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 इन में जो अलंकार है पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, एक ही शब्द की बार बार आवृत्ति हो रही है, इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का सौंदर्य है। कल मैंने जाना कि वसंत आया। कवि इन पंक्तियों के माध्यम से कहते हैं कि सुबह को हवा में अब ठंडक नहीं है और ठंडक के स्थान पर अब हल्की सी गर्माहट आ गई थी। कवि कहते हैं कि सुबह को हवा में अब ठंडक न होकर हल्की गर्माहट थी। ऐसे लगता था मानो सुबह गर्म जल से, गर्म पानी से स्नान करके आई हो। सुबह उसी प्रकार की लग रही थी जैसे गर्म पानी से नहाकर आई हो। बस थोड़ी देर के लिए हवा आई और फिरकी के समान घूम करके चली गई। थोड़ी देर के लिए हवा आई और फिरकी के समान खिली हुई हवा आई, थोड़ी देर के लिए हवा आई और फिर फिरकी सी आई और फिर चली गई। इस प्रकार से फिरकी के समान घूमकर हवा चली गई। कल फुटपाथ पर चलते चलते मैंने जान लिया, ऐसे फुटपाथ पर चलते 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 कल मैंने जाना, कवि कहता है कल मैंने जाना कि वसंत आया। इसी प्रकार फुटपाथ पर चलते चलते कवि ने जान लिया कि वसंत ऋतु आ गई है, तभी तो ये सारे परिवर्तन प्रकृति में होने लगे हैं। विशेष है इन पंक्तियों का, जैसे बहन दा कहती है, खिली हुई हवा फिरकी सी आई में उपमा अलंकार है। फिरकी सी में उपमा अलंकार है। चिड़िया की बोली बहन की बोली की तरह मीठी लग रही है। जिस प्रकार चिड़िया चहकती है अपने मीठे स्वर में, कोयल कूकती है अपने मीठे स्वर में, उसी प्रकार बहन बहन जब बहुत आत्मीयता के भाव से, प्रेम के भाव से अपने भाई को संबोधित करती है दा कहकर, तो उसी प्रकार का मिठास इसमें है। चिड़िया की बोली और बहन की बोली में आपस में उसी तरह से मीठी लग रही है। जिस प्रकार चिड़िया की बोली है उसी प्रकार बहन की बोली भी मीठी लग रही है। कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। जैसे उत्प्रेक्षा अलंकार है। भाषा में देशज यानी आंचलिक शब्दों का प्रयोग किया गया है, जैसे कुमकी, बजरी, चुरमुराए, पियराए, नहाई आदि। फुटपाथ जैसे अंग्रेजी शब्द भी इसमें प्रयुक्त हुए हैं। तद्भव शब्दों वाली भाषा इसमें प्रयुक्त है। इन पंक्तियों में मुक्त छंद का प्रयोग हुआ है। इसमें अंग्रेजी शब्द का प्रयोग भी किया गया है। फुटपाथ जैसे शब्दों में इसमें अंग्रेजी शब्द का प्रयोग भी किया गया है। इन पंक्तियों में मुक्त छंद का प्रयोग हमें देखने को मिलता है। अगली पंक्तियां इस प्रकार से हैं। और यह कैलेंडर से मालूम था अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंचमी, दफ्तर में छुट्टी थी, यह था प्रमाण। कठिन शब्द इस प्रकार से है। कैलेंडर, कैलेंडर से आशय है पंचांग यानी दिनांक जानने का साधन। बार बार बार, अमुक बार, बार से आशय है वार, दिन। मदन महीना, मदन महीने से आशय है मदन महीने की होवेगी पंचमी यानी वसंत पंचमी। मदन महीने से आशय है वसंत को मदन महीना कहा जाता है, वसंत को कामदेव का महीना कहा जाता है। इस प्रकार से मदन महीने की पंचमी यानी वसंत पंचमी, कामदेव का महीना और कामदेव के महीने में होने वाली पंचमी को वसंत पंचमी कहा गया है। इन पंक्तियों का प्रसंग इस प्रकार से है। वर्तमान युग के लोग प्रकृति से इतना कट गए हैं, इतना दूर हो गए हैं कि अब ऋतु परिवर्तन का अनुभव उन्हें प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों से नहीं होता। लोग अब इतने कट गए हैं प्रकृति से कि उन्हें ऋतु परिवर्तन होने का आभास ऋतु परिवर्तन के विभिन्न प्र, विभिन्न प्रकार के होने वाले परिवर्तनों को देखकर नहीं होता, वरन कैलेंडर को देखकर उन्हें ऋतु परिवर्तन होने का आभास होता है। और यह कैलेंडर से मालूम था अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंच होवेगी पंचमी, दफ्तर में छुट्टी थी, यह था प्रमाण। कवि इन पंक्तियों के माध्यम से कहते हैं कि भले ही वसंत ऋतु आने पर पेड़ों से झड़ते हुए पीले पत्ते पैरों के नीचे आकर चरमराने का स्वर उत्पन्न करने लगे हों, हवा में हल्की सी तपन गर्माहट आ गई हो, वृक्षों पर कोयल कूकने लगी हो, अपने मधुर स्वर में गाने लगी हो, परंतु मुझे तो बसंत के आगमन की सूचना कैलेंडर से प्राप्त होती है। कवि कहते हैं कि मौसम में होने वाले इन परिवर्तनों को देखने के बजाय वसंत का आना कवि को कैलेंडर से देखने पर ही पता लगता है। वसंत के आगमन की सूचना कवि को कैलेंडर से ही प्राप्त होती है। कवि कहता है कि भले ही वसंत ऋतु जब आती है तो पेड़ों से पत्ते झड़ते हैं। पेड़ों से झड़ते हुए पीले पत्ते जब पैरों के नीचे आते हैं तो वे चरमराने का स्वर करते हैं। हवा में हल्की हल्की सी गर्माहट आ जाती है, वृक्षों पर कोयल कूकने लगती है। पर इन सब होने वाले प्रकृतिगत परिवर्तनों को ध्यान में रखकर कवि बसंत के आगमन को नहीं पहचान पाता। कवि तो बसंत के आगमन को कैलेंडर देख करके ही पहचान पाता है। कवि कहता है कि मुझे तो वसंत के आगमन की सूचना कैलेंडर से प्राप्त होती है। कैलेंडर से हमें यह पता था कि अमुक तिथि को वसंत पंचमी होगी और उस दिन दफ्तर की छुट्टी रहेगी। कवि के अनुसार आज मनुष्य का रिश्ता प्रकृति से टूट गया है, प्रकृति से कट गया है। अब वह वसंत के आगमन की उसमें जो मस्ती है, मादकता है और उसका भाव है, स्फुरण का भाव है, वह व्यक्ति को अब और अधिक प्रभावित नहीं करता। कारण यह है कि व्यक्ति प्रकृति से दूर हो गया है, प्रकृति से कट गया है। कवि के अनुसार आज मनुष्य का रिश्ता प्रकृति से टूट सा गया है। अब वसंत आगमन उसमें मस्ती, मादकता और स्फुरण नहीं जगाता, क्योंकि वह प्रकृति के सानिध्य में नहीं रहता है। व्यक्ति प्रकृति के सानिध्य में नहीं रहता, इसलिए उसमें मस्ती का भाव, मादकता का भाव और स्फुरण का भाव उत्पन्न नहीं होता है। और कविताएं पढ़ते रहने से यह पता था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल, आम बोर आवेंगे, रंग रस गंध से लदे फदे, दूर के विदेश के वे नंदनवन होवेंगे यशस्वी। दहर दहर, दहर दहर से आशय है धधक धधक कर जलना, दहकेंगे, दहकेंगे से आशय है जलेंगे। ढाक, ढाक से आशय है पलास। वसंत ऋतु में पलास के लाल लाल फूल खिल जाते हैं और जंगल में खिले हुए ये फूल ऐसे लगते हैं मानो जंगल में आग लग रही हो। लाल लाल फूलों से पूरा जंगल भर जाता है और दूर से देखने पर ऐसे लगता है कि पूरा का पूरा जंगल लाल रंग से रंग गया हो, मानो उनमें आग लग रही हो, धधक रहे हो। इस प्रकार से दहर दहर धधकते से ये पलास के, ये ढाक के जंगल दिखाई पड़ते हैं। आम बोर, आम बोर से आशय है आम मंजरी, आम पर आने वाला बोर, आम पर बोर आ जाना। लदे फदे होना, लदे फदे होने से आशय है घिरे हुए होना, भार से लदना। नंदन वन, नंदन वन से आशय है इंद्र का उपवन, नंदन वन इंद्र का बगीचा, इंद्र का उपवन, ऐसा उपवन जो आनंद देता हो, आनंद प्रदान करने वाला उपवन नंदन वन कहलाता है। और कविताएं पढ़ते रहने से ये पता था। आइए अब इन पंक्तियों की व्याख्या देखें। और कविताएं पढ़ते रहने से ये पता था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल, आम बोर आवेंगे, रंग रस गंध से लदे फदे, दूर के विदेश के वे नंदनवन होवेंगे यशस्वी। दहर दहर दहकेंगे, दहर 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 दहर, एक ही शब्द की बार बार आवृत्ति हुई है, इसलिए इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का सौंदर्य निहित है। साथ ही साथ इसमें द वर्ण की आवृत्ति हुई है, इसमें द वर्ण की आवृत्ति हुई है, दहकेंगे में द वर्ण की आवृत्ति हुई है, इसलिए एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होने से इसमें अनुप्रास अलंकार का सौंदर्य भी निहित है। दहर दहर में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, दहर दहर में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है और दहर दहर दहकेंगे में सबसे पहले जो द वर्ण की आवृत्ति हुई है, इसलिए इस इसमें अनुप्रास अलंकार का सौंदर्य भी निहित है। अनुप्रास अलंकार का सौंदर्य भी इसमें निहित है। रंग रस, इसमें रवर्ण इसमें रवर्ण की आवृत्ति हुई है, इसलिए इसमें भी अनुप्रास अलंकार हमें दृष्टिगत होता है। लदे फदे, इसमें द वर्ण, इसमें द वर्ण की आवर, की आवृत्ति हो रही है, इसलिए इसमें भी अंत्यानुप्रास अलंकार हमें दिखाई पड़ रहा है। अंत्यानुप्रास अलंकार का सौंदर्य इसमें निहित है। नंदनवन, नय वर्ण और नय वर्ण, इसमें भी नय वर्ण नय वर्ण की आवृत्ति हुई है, इसलिए इसमें भी अनुप्रास अलंकार का सौंदर्य निहित है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं, और कविताएं पढ़ते रहने से ये पता था, कवि कहते हैं कि मुझे तो प्रकृति में होने वाले इन परिवर्तनों की जानकारी ही नहीं है, क्योंकि मैंने तो केवल और केवल कविताओं के माध्यम से ही पढ़ा है, और कविताएं पढ़ते रहने से ही मुझे इस बात की जानकारी होती है, इस बात का पता होता है कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल, कहीं ढाक के जंगल है, पलास के जंगल है, जहां पलास उगा हुआ है जंगलों में, वहां पर लाल लाल फूल आएंगे और वो जंगल ऐसे प्रतीत होंगे मानो वो दहर दहर दहक रहे हों, जिस प्रकार धधक धधक कर जल रहे हों, इस प्रकार का दृश्य उन जंगलों में दिखाई पड़ेगा। लेकिन कवि कहते हैं कि मैंने ऐसा अपनी आंखों से नहीं देखा, मैंने तो ऐसा किताबों में पढ़ा है, कविताओं में ही ऐसा पढ़ा है कि वसंत के आगमन के आने पर प्रकृति में इस प्रकार का परिवर्तन दृष्टिगोचर होता है। मैंने तो किताबों में पढ़ा है कि आम के बोर आएंगे, आम पर मंजरी आएंगी, आम पर बोर आएंगे, और मैंने किताबों में पढ़ा है कि रंग रस और गंध से लद फद जाएंगे दूर के विदेश के वे सभी विभिन्न प्रकार के आने वाले जो चटकदार रंगों से खिलकर जब फूल खिल जाते हैं वन के अंदर, उपवन के अंदर, बगीचे के अंदर, उन फूलों को अपने सौंदर्य से और अधिक अभिषिक्त करने के लिए भ्रमर उन पर आते हैं, उन पर विभिन्न प्रकार के कीट पतंगे आते हैं और वे नंदनवन होवेंगे यशस्वी, और नंदनवन में खिले हुए फूल, उन पर कूकने वाली कोयल, वहां पर गुंजार करते हुए भ्रमर इत्यादि बहुत ही सुखद दृश्य उत्पन्न कर देंगे। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि मैंने कभी वसंत आगमन पर जंगल में खिले लाल लाल पलास के फूलों को देखा ही नहीं था, जिससे मैं ये समझता कि वसंत के आगमन पर जंगल इन लाल फूलों के कारण दहकता सा, दहकती सी आग वाला सा दिखाई पड़ता है। और कविताएं पढ़ी मैंने, और पढ़ते रहने से कवि को ये पता था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल, कि ढाक के जंगल धधक धधक करके जलेंगे, आम बोर आवेंगे और आम पर मंजरी आएगी, आम पर बोर आएंगे, रंग रसगंध से लदे फदे दूर के विदेश के वे नंदन वन होवेंगे यशस्वी। और बस कविताएं पढ़ने से कवि ने ऐसा जाना था कि ऐसा होता है। कविता में ही मैंने पढ़ा था कि वसंत के आने पर आम के बोर आ जाएंगे, कोयल की कूक मधुर स्वर में सुनाई देगी और खिले हुए फूलों का रस पीने के लिए भ्रमर उनके चारों ओर मंडराने लगते हैं। भ्रमरों से घिरे हुए वे पुष्प भी अपना रूप रस गंध उन भ्रमरों को समर्पित कर देते हैं। रूप रस गंध उन्हें समर्पित कर देते हैं। उपवन चटकदार रंगीन फूलों से भर जाता है। पूरा का पूरा उपवन चटकदार रंगीन खुशबूदार फूलों से भर जाता है, भ्रमरों से भर जाता है। और इस प्रकार उन चटकदार रंगीन फूलों पर भ्रमर आएंगे और भ्रमर नंदनवन को और अधिक मोहक बना देंगे। और इस प्रकार उपवन चटकदार रंगीन फूलों से, भ्रमरों से भर जाएंगे और वे नंदनवन की तरह मनमोहक लगने लगेंगे। मधुमस्त पिक भौर आदि अपना अपना कृतित्व अभ्यास करके दिखावेंगे। यही नहीं जाना था कि आज के नगण्य दिन जानूंगा, जैसे मैंने जाना कि वसंत आया। मधुमस्त, मधुमस्त से आशय है पुष्पों का मधु रस पीकर मस्त बने हुए रहना। पिक, पिक, पिक से आशय है कोयल। भौर, भौर से आशय है भ्रमर। कृतित्व, कृतित्व से आशय है कार्य। नगण्य, नगण्य से आशय है न के बराबर, तुच्छ, जो गिनती में न हो। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि मधुमस्त, पिक, भोर आदि अपना अपना कृतित्व कर रहे हैं, अभ्यास कर रहे हैं और उसका प्रदर्शन भी कर रहे हैं। उपवन फूलों से भर गया है, उपवन में चटकदार रंगों से भरे हुए सुगंध वाले फूल खिल उठे हैं, भ्रमरों से भर गया है और वे नंदनवन की तरह मनमोहक लगने से लगे हैं। कवि कहते हैं कि उपवन फूलों से, भ्रमरों से भर जाएंगे और वे नंदनवन की तरह मनमोहक लगने लगेंगे। भ्रमर कोयल भी अपनी गुंजार करेगी, मधुमस्त पिक भौर आदि अपना अपना कार्य करेंगे। इसमें भ्रमर गुंजार करेंगे, कोयल भी अपनी मीठी तान सुनाएगी, अपनी मीठी स्वर में कूकेगी, जिससे कि लोग कोयल की तान को सुनकर मदमस्त हो जाएंगे, भी अपनी गुंजार करेगी और कूक से लोगों के हृदय को प्रसन्नता के भाव से भर देगी, कूक से मन को प्रसन्नता से भर देंगी। पर यह नहीं जाना था कि वसंत के आगमन को सूचना मुझे प्रकृति के इन उपादानों से, प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों से नहीं अपितु कैलेंडर से मिलेगी। कवि कहता है कि इस प्रकार वसंत ऋतु के आगमन पर प्रकृति में बहुत सारे सुखद बदलाव आते हैं, कोयल कूकती है, भ्रमर फूलों का रसपान करते हैं और इस प्रकार से होने वाले प्राकृतिक परिवर्तनों को देखने समझने के बजाय कवि कहता है कि उसे इन, इनकी सूचना, वसंत के आगमन की सूचना कवि को इन उपादानों से यानी प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों से नहीं मिली, अपितु उसे इसकी सूचना कैलेंडर से मिली। कैलेंडर से ही कवि ने जाना कि वसंत ऋतु आ गई है। विशेष है इन पंक्तियों का, कवि ने यह प्रतिपादित किया है कि आज का मनुष्य प्रकृति से कटता जा रहा है। वसंत के आने की सूचना अब उसे प्रकृति के परिवर्तन से नहीं अपितु कैलेंडर से मिलती है। प्रकृति में होने वाले विभिन्न प्रकार के परिवर्तनों को देखकर कवि वसंत के आगमन को नहीं पहचान पाता। कवि को वसंत के आगमन की सूचना कैलेंडर के माध्यम से ही हो पाती है। कोयल की कूक, गुंजार करते भ्रमर, ढाक के लाल फूलों से भरे जंगल, बोर से लदे हुए आम, पतझड़ के झरे हुए पीले पत्ते, कुछ कुछ गर्म हवा, सब कुछ वसंत के आगमन के सूचक है। प्रतीकात्मक शैली है। नंदनवन आनंद का प्रतीक बताया गया है। भाषा में देशज तथा तत्सम शब्दों का प्रयोग किया गया है। सशक्त बिंब योजना और मुक्त छंद का भी इस कविता में प्रयोग किया गया है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने अध्याय छह कवि साहित्यकार रघुवीर सहाय द्वारा रचित रचना जिसका शीर्षक है वसंत आया का अध्ययन किया है। इस कविता को हमने बहुत अच्छी तरह से पढ़ लिया है, समझकर आत्मसात कर लिया है। अगले वीडियो में हम कवि साहित्यकार रघुवीर सहाय द्वारा रचित रचना जिसका शीर्षक है तोड़ो लेकर शीघ्र ही आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक नमस्कार।